हेलो साथियों, कैसे हैं आप सभी? आप सभी के आपके अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत है। तो साथियों, दो दिन की बैठक थी प्रोजेक्ट भवन में, तो कल दूसरी दिन की समीक्षा की बैठक खत्म हो चुकी है। तो दोस्तों, एक अपडेट आया हुआ है पेपर के माध्यम से। माननीय हेमंत सोरेन जी क्या बोले कल प्रोजेक्ट भवन दूसरी दिन में, रोजगार देना और कुपोषण मिटाना पहली प्राथमिकता होगी। तो इस वीडियो में हम आप लोगों को संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं कि दोस्तों कल पंद्रह विभागों में क्या कुछ हुआ। तो आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो के साथ बने रहे और चैनल पे जो भी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल घंटी को दबा दीजिएगा ताकि आने वाले हमारी हर वीडियो आपके मोबाइल पे उपलब्ध हो सके। तो चलिए साथियों, क्या है अपडेट में लिए चलता हूँ। तो जाने से पहले एक बार आप वीडियो को लाइक अवश्य कर दें। तो साथियों, आप हमारे स्क्रीन पे देख सकते हैं, दो दिवसीय दोस्तों बैठक था प्रोजेक्ट भवन में, दस फरवरी और ग्यारह फरवरी, ठीक है। तो दोस्तों माननीय हेमंत सोरेन जी बोले कि लगभग राज्य में अस्सी हज़ार पदों की बहाली आने वाली है, तो आप सभी छात्रगण तैयारी में लग जाए। और एक अपडेट आया हुआ है कि दोस्तों रोजगार देना और कुपोषण मिटाना पहली प्राथमिकता होगी। तो सरकार ने दोस्तों कमर कस लिए हैं बहाली को लेकर, जल्द ही बहाली आएगी और कब तक आएगी इस वीडियो में हम आपको आगे जानकारी देने वाले हैं। तो वीडियो के साथ बने रहे समीक्षा बैठक। तो चलिए मैं पढ़कर बता दे रहा हूँ। रांची हिंदुस्तान ब्यूरो, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सोमवार एंड मंगलवार, ठीक है, झारखंड मंत्रालय ने पंद्रह विभागों के मंत्रियों, मुख्य सचिव, विकास आयुक्त, विभाग सचिव एवं अन्य अधिकारियों के साथ लगातार समीक्षा करते हुए कहा कि मशीन मोटर बांटने और बड़ी बड़ी योजनाओं के नाम पर अव्यय अब नहीं होगा, वही काम होगा जिससे गरीब के घर में खुशहाली आ सके। सीएम ने पूरे राज्य में मॉडल योजनालय सहित प्रखंड बहाली में खिलाड़ियों को प्राथमिकता मिलेगी। जी हाँ साथियों, जो डिस्ट्रिक्ट लेवल और राज्य स्तर के जो खिलाड़ी है उनको बहाली में लेकर प्राथमिकता मिल सकती है, उनको आरक्षण दिया जाएगा। मुख्यमंत्री ने खेल शिक्षकों बहाली के खिलाड़ियों को प्राथमिकता पर जोर दिया। राष्ट्र स्तर और राज्य स्तर के बेहतरीन खिलाड़ियों को रोजगार देने के लिए जरूरी नियम बनाए जाएंगे और स्पेशल ड्राइव चलाकर नौकरी दी जाएगी। बेटियों की शिक्षा पर जोर, जी हाँ साथियों, बेटियों की जो शिक्षा है उन पर भी जोर दिया जाएगा। नर्सों की भर्ती होगी, नर्स की हर जिले में जो अस्पताल है उनकी नर्स में भर्ती होगी। और पंद्रह विभाग मंत्रियों, मुख्य सचिव, विकास आयुक्त, विभागीय सचिव और अन्य अधिकारियों के साथ सीएम ने की समीक्षा। तो आप देख सकते हैं समीक्षा में योजनाओं की हकीकत और जन सरोकार का पता चला। योजनाओं को बंद करने का निर्णय बाद में लिया जाएगा। कोल्ड फील्ड इलाकों में निजी स्कूल को फीस के लिए एडमिट कार्ड नहीं देने की शिकायत मिली थी। इसी संदर्भ में निजी स्कूल को फीस के लिए छात्रों को परीक्षा में बैठने से नहीं रोकने का निर्देश दिया गया है।
तो साथियों, यही एक अपडेट थी। तो चलिए अब हम लोग बात करेंगे कि आप लोगों की वैकेंसी कब तक आने की उम्मीद है। तो 10 और 11 जनवरी के दो दिवसीय जो थी बैठक वह संपूर्ण हो चुकी है, ठीक है, जिनमें माननीय हेमंत सोरेन जी अपने सभी विभागों में कमर कस ली गई है। सभी विभागों में दोस्तों मैंने एक कल की पिछले वीडियो में बताया था कि इतने पदों पे, जिन जिन पदों पे कितने पद खाली है, गृह विभाग, पुलिस विभाग, जल संसाधन विभाग, सभी विभागों में दोस्तों मैं ब्यौरा बताया था। अगर वो आप वीडियो नहीं देखे हैं तो हमारे दोस्तों पिछले कल का वीडियो में डाला हुआ है, तो जाकर आप देख सकते हैं किस विभाग में कितने पद खाली है। तो ऐसी दोस्तों बहाली आने वाली है, तो कब तक आएगी? तो देखिए हमारे जो नए जो सीएम बने थे पिछले रघुवर दास, तो दोस्तों झारखंड पुलिस की सबसे पहली बहाली आई हुई थी दिसंबर में 2014 में। दोस्तों मुख्यमंत्री बनने के बाद अगस्त में, जुलाई में बहाली आई थी और अगस्त में फॉर्म भरना स्टार्ट कर दिया गया था। तो दोस्तों इससे पहले बहाली आप लोगों को एडवांसमेंट जेएसएससी और जेपीएससी का आयोग में आ जाएगी। तो आप सभी छात्रगण तैयारी में लग जाए। तो मैं एक डेट बता दे रहा हूँ, आप सभी छात्रगण मई से लेकर जून तक दोस्तों आप लोगों का धीरे धीरे एक एक एडवाइजमेंट आप लोगों का विज्ञापन जारी किया जाएगा आयोग के द्वारा, ठीक है। फॉरेस्ट गार्ड हो, चाहे झारखंड पुलिस हो, चाहे कक्षपाल हो, चाहे एक्साइज सब इंस्पेक्टर हो, चाहे राजस्व कर्मचारी हो, दोस्तों बहुत विभागों में बम्पर भर्ती आने वाली है झारखंड सरकार की तरफ से। तो आप सभी छात्रगण तैयारी में लग जाए, ठीक है। आपसे यही अनुरोध है ताकि दोस्तों आप लोगों को आने वाली एग्जाम में और आप लोग स्पीड गति को बढ़ा दें, ताकि एग्जाम में आप लोगों को कोई भी कठिनाइयों का सामना ना करना पड़े। तो यही एक छोटी सी अपडेट थी साथियों। अगर हमारी वीडियो को पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक अवश्य कर दें और चैनल पे जो भी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल घंटी को दबा दीजिएगा ताकि आने वाली नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके मोबाइल पे उपलब्ध हो सके। तो साथियों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।